दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का Only Top Study चैनल पर स्वागत करता हूं। आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं GK के टॉप 27 ऐसे MCQs जो कि अक्सर एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। आप लोग इस वीडियो को ध्यान से पूरा एंड तक देखिएगा। 27 में से कितने क्वेश्चंस के आंसर सही कर पा रहे हैं, अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में जरूर बताएगा। प्यारे दोस्तों, ये वीडियो रात में 9 बजे Only Top Study YouTube channel पर हर रोज़ आती है नए क्वेश्चंस के साथ में। आप चाहे किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हैं, आप इस वीडियो को जरूर देख लिया करें। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित वैज्ञानिक के द्वारा तड़ित चाल का आविष्कार किया गया था। अगर आपको आंसर पता है तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। दोस्तों, राइट आंसर रहेगा बेंजामिन फ्रैंकलिन द्वारा, यानी कि राइट आंसर सी हो जाएगा। दूसरा क्वेश्चन है, किस विटामिन को हार्मोन भी कहा जाता है? किस विटामिन को हार्मोन भी कहा जाता है? दूसरे क्वेश्चन का सही आंसर रहेगा विटामिन डी को हार्मोन भी कहा जाता है। राइट आंसर is सी। तीसरा क्वेश्चन है, कुख्यात आतंकी मसूद अजहर निम्नलिखित में से किस आतंकी संगठन का सरगना है? तीसरे क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा जैश ए मोहम्मद का, यानी कि B is the right answer. Question number four है, सम्राट अशोक किसके उत्तराधिकारी थे? सम्राट अशोक किसके उत्तराधिकारी थे? क्वेश्चन नंबर फोर का सही उत्तर रहेगा बिंदुसार के। प्यारे दोस्तों, क्वेश्चन नंबर फोर का राइट आंसर बी हो जाएगा। पांचवा क्वेश्चन है, किस प्रणाली में रुधिर नहीं होता, सॉरी किस प्राणी में रुधिर नहीं होता लेकिन श्वसन होता है? पांचवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा हाइड्रा में, यानी कि बी करेक्ट आंसर रहेगा। अगर आप लोग किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं तो Master PDF को जरूर ले लीजिए। एक सौ सत्तर रुपये की PDF है जिसके अंदर आपको सारे सब्जेक्ट मिलेंगे, वो भी पूरी लाइफ टाइम के लिए आप कितनी बार भी पढ़ सकते हैं। Master PDF का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स और हमारे व्हाट्सएप नंबर दोनों जगह रहेगा। लिंक पर क्लिक करके पेमेंट करके आप PDF डायरेक्टली प्राप्त कर सकते हैं। छठा क्वेश्चन है, पाकिस्तान की राजधानी निम्नलिखित में से कौन सी है? सही उत्तर रहेगा इस्लामाबाद, यानी कि C is the right answer. सातवां क्वेश्चन है, कोशिका में प्रोटीन संश्लेषण कहाँ होता है? कोशिका में प्रोटीन संश्लेषण कहाँ होता है? सातवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा राइबोसोम्स, यानी कि राइट आंसर सी हो जाएगा। आठवां क्वेश्चन है, जीवाणु को पादप मानते हैं क्योंकि?
जीवाणु को पादप मानते हैं दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा इनमें दृढ़ कोशिका भित्ति होती है। आठवें क्वेश्चन का राइट आंसर ए हो जाएगा। गैसों के दबाव को मापने वाला उपकरण कौन सा है? गैसों को दबाव को, गैसों के दबाव को मापने वाला उपकरण कौन सा है? सही आंसर रहेगा मैनोमीटर। नौवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर सी हो जाएगा। दसवां क्वेश्चन है, मुगल सम्राट औरंगजेब कौन सा वाद्य यंत्र बजाने में दक्ष था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में आ चुका है। दसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा वीणा, यानी कि C is the right answer. Question number ग्यारह है, पुष्कर मेला कहाँ आयोजित किया जाता है? पुष्कर मेला कहाँ आयोजित किया जाता है? ग्यारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा दोस्तों राजस्थान, यानी कि D is the right answer. Cinchona पौधे के किस भाग में कुनैन प्राप्त की जाती है? सेशन आपको अच्छा लग रहा है तो लाइक भी करिए, शेयर करिएगा अपने सभी दोस्तों के साथ में। और प्यारे दोस्तों, ये video only top study YouTube channel पर रेगुलर आती है, रोज नए क्वेश्चंस होते हैं रात में नौ बजे। इसकी प्लेलिस्ट भी है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, तो वहाँ से सारी वीडियोस देख सकते हैं। तो सिनकोना पौधे के किस भाग से प्राप्त होती है? तने की छाल से। बारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर ए हो जाएगा। तेरहवां क्वेश्चन है, प्रोटीन की इकाई यानी कि यूनिट क्या है? क्वेश्चन नंबर थर्टीन का राइट आंसर रहेगा अमीनो एसिड। ठीक है, थर्टीन का राइट आंसर दोस्तों सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, गुणसूत्रों पर जीनों की उपस्थिति का क्रम क्या है? क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का राइट आंसर रहेगा रेखाकार, यानी कि C is the right answer. Question number fifteen है, जनन क्षमता में कमी होती है। जनन क्षमता में कमी होती है दोस्तों विटामिन ई की कमी से। पंद्रहवें क्वेश्चन का राइट आंसर डी हो जाएगा। सोलहवां क्वेश्चन है, राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग का मुख्यालय कहाँ स्थित है? राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग का मुख्यालय दोस्तों कहाँ स्थित है? तो सोलहवें क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? यहाँ पर दिल्ली राइट आंसर रहेगा, यानी कि D is the right answer.
निम्न में से कौन सी हार्मोनल बीमारी है? दोस्तों इन चारों में से हार्मोनल हार्मोनल बीमारी घेंगा रोग है। सत्रहवें क्वेश्चन का राइट आंसर बी हो जाएगा। भारत और पाकिस्तान के बीच कौन सी रेखा है? दोस्तों भारत और पाकिस्तान के बीच में रेड क्लिफ रेखा है। अट्ठारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बी। उन्नीसवां क्वेश्चन है, जीवन की उत्पत्ति नामक पुस्तक किसने लिखा था? उन्नीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा ओपेरिन, यानी कि B is the right answer. बीसवां क्वेश्चन है, जीवों तथा वातावरण के पारस्परिक संबंधों का अध्ययन क्या कहलाता है? बीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा इकोलॉजी, यानी कि राइट आंसर इज बी. इक्कीसवां क्वेश्चन है, विश्व की सबसे लंबी पर्वत श्रेणी कौन सी है? विश्व की सबसे लंबी पर्वत श्रेणी कौन सी है? इक्कीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा एंडीज, यानी कि C is the right answer. बाईसवां क्वेश्चन है, पित्त का मुख्य कार्य क्या होता है? पित्त का मुख्य कार्य दोस्तों क्या होता है? बाईसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा पाचन में सहायक। पित्त का मुख्य कार्य क्या होता है? पाचन में सहायक। बाईसवें क्वेश्चन का राइट आंसर डी हो जाएगा। तेईसवां क्वेश्चन है, मस्तिष्क की बीमारी को किसके द्वारा पहचाना जाता है? तेईसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा ईईजी द्वारा, यानी कि C is the right answer. Palk जलसंधि किन दो देशों के बीच है? पाक जलसंधि दोस्तों किन दो देशों के बीच है? भारत और श्रीलंका के बीच में है पाक जलसंधि, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा चौबीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर। विश्व का सबसे बड़ा कॉफी उत्पादक देश कौन सा है? विश्व का सबसे बड़ा कॉफी उत्पादक देश कौन सा है? पच्चीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा ब्राजील, यानी कि D is the right answer.
छब्बीसवां क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा पदार्थ शरीर के प्रति और नई कोशिकाओं के निर्माण से सबसे अधिक आवश्यक है? छब्बीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा दोस्तों प्रोटीन, यानी कि राइट आंसर डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 26 का सही उत्तर। सत्ताईसवां क्वेश्चन है, वृक्क यानी कि किडनी की खराबी के कारण रक्त में यूरिया की मात्रा बढ़ने को क्या कहा जाता है? सत्ताईसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा, इसे कहा जाता है यूरेमिया। सत्ताईसवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर ए हो जाएगा। अब देखिए, सबसे पहले आप लोग ये बताइए कि 27 में से कितने क्वेश्चंस के आंसर आप लोगों ने सही किए हैं। ठीक है, सम्राट अशोक किसके उत्तराधिकारी थे, ये आप लोगों के लिए टेस्ट क्वेश्चन है। इसका भी आंसर हर एक स्टूडेंट को कमेंट बॉक्स में बताना है, क्योंकि ये क्वेश्चन हमने अभी इसी वीडियो में कवर किया था। अगर आप लोगों ने Master PDF नहीं ली है तो एक सौ सत्तर रुपये की PDF है दोस्तों, जिसमें सारे सब्जेक्ट आपको मिल जाएंगे पूरी लाइफ टाइम के लिए, कितनी बार भी आप पढ़ सकते हैं। Master PDF का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स और हमारे व्हाट्सअप नंबर दोनों जगह रहेगा। लिंक पर क्लिक करके पेमेंट करके आप PDF डायरेक्टली प्राप्त कर सकते हैं। सेशन आपको अच्छा लगा है तो लाइक शेयर करिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को ऑन रखिए ताकि आगे आने वाली कोई भी वीडियो, आ, मिस ना हो। Thank you so much, bye bye everyone, take care, ध्यान रखिए अपना, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।